विल्कम बैक टू मैं चैनल लक्ष्मिय निशिका के लाइफ में आप सब का दिल से बहुत बहुत स्वागत है तो मैं आज आ गई हूँ मॉनिंग मॉनिग आप सब के साथ एक नया ब्लॉक लेके पूजा आने बाला है हम सब मिल के साथ में खुब सारा मस्ती करेंगे तो देख दो दिन पूजा हुआ था ना तो यह सेकेंड का वीडियो है और थोड़ाजा लेट से इसलिए आ रहा है कि मेगाले में नेट्वर्क का बहुत ज्यादा इश्यू हो रहा है तो मैं नहीं ठीक से वीडियो बना पा रही थी डाल पा रही थी क्योंकि एकदम ही नहीं चल रहा तो यहां पर इशिका को मैंने जूस बना के दे दिया था यहां पर साग काट के रेडि कर लिया हूँ सब कुछ ऐसे रेडि कर लेने से बहुत ज्यादा इजी होता है तो यहां पर मैंने वाटरमेलन को भी फ्रीस से निकाल लिया है इशिका को बाद में मुझे देना होता है और बेटे को देखिए हर टाइम इसका बदमाशी एकदम लगाई रहता है तो मौनी से तीन चार घंटे लगा कि अपने कार को चमकाया है हस्बन ने अब फाइनली वो टाइम आ गया है इशिका और हस्बन नहा के नीचे आ गया है पूजा करने के लिए तो ये जो यंत्र है हमारा कार हो साइकल हो ये सब चीजे ना हमें हमारे हर शुक दुख में साथ देते हैं हर टाइम हमारे साथ रहते हैं तो इनको भी हमें थेंक्यू करना चाहिए। तो बहुती सुन्दर उपाई से हम बिश्यक्रमा पूजा के दिन इन सब चीजों को अच्छे से साफ करते हैं। पूजा करते हैं और दिल से शुक्रिया बोलना चाते हैं कि आप हमारे साथ ऐसे ही अच्छे से रहो चाहे आपके अंदर जान ना हो बट फिर भी आप हमेशा ही हमारे साथ रहते हो हमें बहुत जादा हेल्प करते हो हर मुश्किल में तो थैंक यू सो मच और यही चीज हम कि नहीं गई थी यहां पर है खिजडी यह है मिक्स भेज और मैंने अपना सर्फ कर लिया है और इसका टेस्ट मैं क्या बताओं अमरित जैसा टेस्ट था बहुत जादा ही एकदम प्रसाद में क्या बोलू मेरे पास वर्ड नहीं है दैन उसके बाद हजबन थोड़े से बाह गुलाब जामून और समुसा जो कि मेरे लिए भी पेक करके लाए है और इससे पता लगता है उनके मन में मेरे लिए जो प्यार है इन चोटे-चोटे चीड़ों से मुझे बहुत जादा अच्छा लगता है वह बाहर मुझे छोड़के कुछ भी नहीं खाते है और से मैं भी मैं कुछ भी खाती भी हूँ अगर मुझे बहुत जादा बुरा लगता है उनके लिए बहुत याद आती है और यह है ब्रेड जो कि इशिका के लिए बहुत जादा अच्छा है हम लाते है मिल्की ब्रेड और गुलाब जामून उनको अच्छा लग गया था वह एकदम लेक से ही खाना बनाना स्टार्ट कर दी थी क्योंकि हम दुपर को कुछ नहीं बनाया थे बस इशिका के लिए थोड़ से खिच्टी मैंने बना ली थी तो साख को यहाँ पे मैं फ्राइ करी हूँ और यह साख मेरा और हजबन का हम दोनों का ही फेबरिट है यहाँ पे जोरो सोरो उसे प्रिप्रेशन कर लिया है चिकन मैरनेट करके रग दिया था इशिका के लिए अलग से हमारे लिए अलग से तो मैरनेट करके चिकन बनाना बहुत ज़्यादा टेस्टी और बहुत ज़्यादा अच्छा होता है तो मैं हमेशा ही मैरनेट करने के बनाती हूँ यहाँ पे के तयार हो गया है आज खाने में बहुत कुछ है मैं आप लोग के शेयर करना चाहती हूँ एक एक करके तो यहां पे है इशिका के लिए चिकन यह मेरा कल दबेर का भी हो जाएगा और यहां पे है लॉंग बीन फ्राइ जो कि मुझे बहुत ज्यादा पसंद है इशिका के गुर से बनाता है और यह है काला चना ड्राइ फ्राइ यह मेरा मॉनिंग का ब्रेकफास्ट भी हो जाएगा अब रात को थोड़ा सा टेस्ट कर लेंगे और यहां पे है लास्ट नॉट डलीस्ट चिकन ओ सौरी आगे जागे आपको लोग को राइस भी दिखने को मिलेगा त चले के तो लाइक गवें और सब्सक्राइब को नहां देख रहा है तो बबाई टी के लव यू अल फ्यू